हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे Course Creel में। तो आज जो है हम हमारा पहला मॉड्यूल का पहला लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो हमारा पहला मॉड्यूल मैंने जैसे कि डिस्कस किया था, मैं बोला था आप लोगों को लीनियर अलजेब्रा होगा। तो लीनियर अलजेब्रा में जो हमारा सबसे पहला, सबसे एकदम बेसिक टॉपिक जो है वो क्या है, मैट्रिक्स या मैट्राइसेस हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि मतलब लीनियर अलजेब्रा जो ये इतना बड़ा एक मॉड्यूल है तो इसमें हमको कवर क्या-क्या टॉपिक करना है। तो अगर आप लोग देखेंगे तो फर्स्ट जो रहेगा वो हमको क्या देखना है, मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट। क्योंकि लीनियर अलजेब्रा जो होता है ना, ये हमारा टोटली जो डिपेंडेंट होता है मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट पे होता है। अब अगर मैं नेक्स्ट बात करूं कि मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट सीखने के बाद क्या, तो वेक्टर स्पेस देखेंगे, ठीक है। एक एक करके हम सब जानेंगे कि क्या होता है वेक्टर स्पेस। फिर देखेंगे हम लोग क्या, रैंक ऑफ मैट्रिक्स, फिर eigen values and eigen vector, और लास्ट में जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है, सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन। और देखिए लास्ट में हम क्या करेंगे कि previous year question of GATE, ठीक है। एक और मैं अच्छे से लेक्चर इसका भी सेपरेटली कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैं ये जो मॉड्यूल लिखे हुए हैं इसके साथ भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व तो करेंगे ही, लेकिन लास्ट में भी मेरे को लगता है कि एक मॉड्यूल और कर लेंगे, जिससे कि क्या हो, मतलब जो सब पार्ट, सॉरी नॉट मॉड्यूल, तो एक सब पार्ट और क्या कर लेंगे कि previous year questions of GATE, ESE, जो भी गुड क्वेश्चन है, जो अच्छे क्वेश्चन है उसको थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि लीनियर अलजेब्रा कहाँ पे यूज होता है, ठीक है, मतलब Maths में है वो तो मेरे को भी पता है, लेकिन क्यों लीनियर अलजेब्रा हम मतलब एक और एक बाइफर्केशन किए है अलजेब्रा में जो कि लीनियर अलजेब्रा, तो नाम में ही ना इसका मीनिंग छुपा हुआ है, लीनियर अलजेब्रा, ठीक है। तो लीनियर अलजेब्रा क्या होता है ना, हम बेसिकली लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना चाहते हैं, साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना चाहते हैं। कोई भी एक लीनियर सिस्टम हो सकता है, ठीक है, कंट्रोल सिस्टम में या नेटवर्क में हो सकता है, आरएलसी सर्किट हो सकता है, ठीक है, जो कि लीनियर हो। तो हमको क्या है कि उसको उस इक्वेशंस को सॉल्व करना है। तो जो अलजेब्रा उसमें रहता है उसको हम क्या बोलते हैं, लीनियर अलजेब्रा। और हम ये लीनियर अलजेब्रा में जो हमने अभी लीनियर इक्वेशन का बात किया, इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं in vector space, ठीक है। मतलब जो भी ये लीनियर इक्वेशंस आते हैं इसको अगर मैं ग्राफिकली मतलब क्या बोलते हैं, अगर इसको ड्रॉ करना चाहूं, ठीक है, तो हम इसको ड्रॉ नहीं प्लॉट करना चाहूं तो वो जो स्पेस में हम इसको प्लॉट करेंगे उसको क्या बोलते हैं हम, वेक्टर स्पेस। अब वेक्टर स्पेस में हम किसके मदद से प्लॉट करते हैं, तो वो जो है हम मैट्रिक्स का हेल्प लेते हैं, ठीक है, मैट्रिक्स के हम हेल्प लेते हैं किसको, जो लीनियर इक्वेशंस है उसको वेक्टर स्पेस में प्लॉट करने के लिए हम किसका हेल्प लेते हैं, मैट्रिक्स का हेल्प लेते हैं, ठीक है। तो अब आप पूछेंगे कि मतलब कैसे हम क्यों लीनियर अलजेब्रा का मतलब कहाँ पे यूजेज होता है, तो अगर मैं आपसे बोलूं लीनियर अलजेब्रा का यूज सारे ब्रांचेस करते हैं, जैसे कि अगर केमिकल में कोई एक बैच प्लांट है, ठीक है, कोई बैच प्लांट है तो वहाँ पे क्या होता है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स रहते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट टाइम में डिफरेंट वैल्यूज देते हैं। तो अगर हमको वो पैरामीटर्स कैलकुलेट करना हो तो वो क्या होता है, एक डिफरेंशियल इक्वेशन से रिप्रेजेंट होते हैं या तो एक लीनियर इक्वेशन से रिप्रेजेंट होते हैं। तो हम उसको क्या सॉल्व कर सकते हैं, with the help of matrix solve कर सकते हैं। अब जैसे कि हमारे electrical नेटवर्क्स में हम देखते हैं कि इस टाइप के इक्वेशन हमको मिला करते हैं, alpha I one plus beta I two plus gamma I three is equal to V input, ठीक है, वी आई। अब ये जो है अल्फा बीटा गामा, ये हमारा पैरामीटर्स है। अगर आपका सिस्टम का कंडीशन चेंज होगा तो अल्फा बीटा गामा चेंज होगा, ठीक है, अल्फा बीटा गामा चेंज होगा। और अगर हम इनपुट को चेंज करते हैं, अगर हम इनपुट को चेंज करें तो I one I two I three change होगा। तो हम क्या ऐसे इक्वेशंस के हेल्प से हम डिफरेंट पैरामीटर्स फाइंड कर सकते हैं, पैरामीटर वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है ना हमारा ये लीनियर अलजेब्रा बहुत आज के डेट में एकदम मतलब इंपॉर्टेंट एक चैप्टर हो गया है, एक इंपॉर्टेंट एक टॉपिक हो गया है Mathematics में, ठीक है। आप अगर रोबोटिक्स में भी देखेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, रोटेशनल मैट्रिक्स जो कि हम आगे देखेंगे ही अभी, ठीक है, रोटेशन मैट्रिक्स इसमें देखने वाले हैं, तो उसमें आप देखेंगे कि उसका जो हम हेल्प लेते हैं ना, हम रोबोटिक आर्म्स में लेते हैं उसका हेल्प, ठीक है। तो अब अगर मैं आप लोगों से पूछूँ कि हमें मैट्रिसेस क्यों चाहिए, ठीक है, तो मैं आपको रीजन बता सकता हूं कि मैट्रिक्स का जो मतलब यूज होता है मोस्टली ये किस लिए होता है कि हम स्टोर कर सके, store and manipulating large quantity of data, ठीक है। ये हम लोग आगे देखेंगे कि कैसे हम लोग स्टोर करेंगे, कैसे मैनिपुलेट करेंगे, ये सब हम देखेंगे अभी, ठीक है। और एक क्या हो सकता है, अभी हम लोगों ने पीछे देखा, ठीक है, बहुत इजीली आप लोग देखेंगे, very easily we can solve linear equations, ठीक है, लीनियर इक्वेशन हमारा सॉल्व हो जाता है, ठीक है। अब अगर मैं आप लोगों को मैट्रिक्स का डेफिनेशन बोलूं तो मैट्रिक्स क्या होता है? Matrix is a rectangular structure which consist of number, ठीक है। मैट्रिक्स क्या होता है? एक रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर सेल्स होते हैं। सेल्स के अंदर क्या होते हैं? हमारे नंबर होते हैं। नंबर कुछ भी हो सकता है, रियल नंबर हो सकता है, कॉम्प्लेक्स नंबर हो सकता है, इमेजिनरी नंबर हो सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या कहा कि मैट्रिक्स एक रेक्टेंगुलर एरे भी बोल सकते हैं या एक रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं, जिसको हम एनक्लोज करते हैं किससे? स्क्वायर ब्रैकेट से, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये मेरा एक मैट्रिक्स है जिसको मैंने नाम दिया है क्या? ए। अब इसके अंदर सेल्स होते हैं, ठीक है, सेल होते हैं। ये सेल के अंदर क्या होता है कि हमारे नंबर्स होते हैं, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स बोलते हैं। जैसे कि यहां पे आपको कितना दिख रहा है? नौ सेल है, ठीक है, one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। यहां पे मेरे मैट्रिक्स के कितने सेल है? नाइन सेल है। अब इन नाइन सेल्स में मैं कोई भी रैंडम नंबर अगर फिल कर देता हूं मेरे मन से, मतलब कुछ भी, ठीक है, मैं फिल करके आपको बताता हूं। जैसे कि वन टू थ्री फोर तो मैंने पुट किया ही था, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो ये क्या हुआ, मेरा एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर क्या है? थ्री क्रॉस थ्री। ऑर्डर मतलब क्या? Order means size of matrix, ठीक है, साइज ऑफ मैट्रिक्स। अब अगर मैं आपको बोलूं कि ये थ्री और ये थ्री क्या बोल रहा है, क्या सिग्निफाई कर रहा है, तो ये जो थ्री है, फर्स्ट वाला जो थ्री है, ये बेसिकली हमको नंबर ऑफ रोज सिग्निफाई करता है। रोज मतलब क्या? अगर मैं हॉरिजॉन्टली चलूं, ठीक है, इसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल। अगर मैं हॉरिजॉन्टली देखूं तो कितने रोज है मेरे पास ऐसे? अगर मैं ऐसे देखता हूं तो ये एक रो है, ठीक है, ऐसा एक हॉरिजॉन्टल रो है, this is row number one, this is row number two, and this is row number three. ठीक है, ये हमारा क्या है, इसको हम रोज बोलते हैं। अगर जो हॉरिजॉन्टली देखेंगे, जो हमारा एरे है, एक एक सिंगल सिंगल लाइन अगर देखेंगे तो उसको हम रोज बोलते हैं। ठीक है, इसको रोज बोलते हैं। और अगर मैं ये सेम एरे को ऐसे वर्टिकली ले लूं तो उसको हम क्या कहते हैं, कॉलम्स कहते हैं। ठीक है, ये हमारा कॉलम्स है। अगर मैं वर्टिकली जाऊं तो ये हमारे क्या हुए, कॉलम्स हो गए। ठीक है, अब मैंने आपको क्या बोला, जो इसमें ऑर्डर में जो पहला होता है वो नंबर ऑफ रोज सिग्निफाई करता है और जो दूसरा होता है वो क्या करता है, नंबर ऑफ कॉलम्स सिग्निफाई करता है। ठीक है, तो हमेशा याद रखिए ऑर्डर मतलब क्या, size of matrix. Size of matrix मतलब क्या, number of rows into number of columns. ठीक है, अब अगर मैं आपको पूछ दूं कि इन टोटल आप मेरे को बताइए कि नंबर ऑफ सेल्स कितने हैं, नंबर ऑफ सेल अगर बोलूं या नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी बोल सकता हूं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है, इनको एलिमेंट्स भी बोल सकता हूं, तो क्या होगा टोटल यहां पे कितने हैं, थ्री इंटू थ्री, ठीक है, मतलब क्या हुआ नाइन, मतलब क्या कि number of rows, sorry R into C लिख सकता हूं कि नहीं। अगर मैं नंबर ऑफ रोज को आर से डिनोट कर दूं, नंबर ऑफ कॉलम्स को अगर सी से डिनोट कर दूं, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या होंगे, आर क्रॉस सी हो जाएगा। ठीक है, ये मेरा एक टाइप का मैट्रिक्स हुआ। अब अगर मैं आपको बोलूं, एक एग्जांपल और एक छोटा सा लेता हूं मैं, one two three four five six seven eight, यहां पे ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है मेरा, सपोज कीजिए ये मेरा मैट्रिक्स बी है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स यहां पे क्या है मेरा, तो देखिए यहां पे आप लोग देख रहे हैं रोज कितने हैं यहां पे, हॉरिजॉन्टल एरेज कितने हैं यहां पे, ये एक है मेरा, ये दूसरा है, सो टू कॉलम्स कितने हैं यहां पे, वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो ये मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होगा, टू क्रॉस फोर। अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात करूं तो कितना होगा, टू इंटू फोर, जो कि क्या एट होगा। तो हमेशा ध्यान देंगे कि ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स या साइज ऑफ मैट्रिक्स हम कैसे लिखते हैं, number of rows into number of column. ऐसे नहीं कि मतलब रैंडमली कभी number of rows into number of column लिख ले, कभी number of column into number of rows लिख रहे हैं, वैसे हमको नहीं लिखना है, है ना। मतलब ये एक स्टैंडर्ड नोटेशन है कि हम रो इंटू कॉलम फॉलो करते हैं। ठीक है, तो अगर अब मैं एक मैट्रिक्स को जनरल फॉर्म में लिखने का कोशिश करूं, ठीक है, सपोज कीजिए मेरे पास एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर क्या है, m cross m, m cross n। तो यहां पे नंबर ऑफ रोज मेरे कितने हुए, रोज के नंबर कितने हैं यहाँ पे, rows are my m and columns are how many, n, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं इसको जनरलाइज्ड रिप्रेजेंट करूं तो देखिए A one one, A one one मतलब क्या, एलिमेंट जो कि मेरा फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम में है, ठीक है। ये भी हम लोग देखेंगे कि क्या होता है। ए वन वन मतलब क्या, ये जो फर्स्ट वाला टर्म रहता है ना, ये बेसिकली आपको रो का नंबर बताता है, और ये जो दूसरा वाला ये क्या बोलता है मेरे को, कॉलम का नंबर बता देता है, ठीक है। अब सपोज कीजिए जैसे कि ए थ्री फोर है, ठीक है, ए थ्री फोर आपको क्या बोल रहा है कि थर्ड रो में, ठीक है, थर्ड रो फोर्थ कॉलम में जो एलिमेंट है उसको सिग्निफाई कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज का हम लोग थोड़ा ध्यान देंगे। तो A one one, A one two, ऐसे ही मेरा ए वन एन होगा। क्यों एन क्यों यहां पे आया, क्योंकि मैंने पहले ही देखिए इसका ऑर्डर एन मतलब नंबर ऑफ कॉलम्स यहां पे एन है। तो देखिए ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, ये एनथ कॉलम, ठीक है, एनथ कॉलम। लेकिन ये रो कौन सा है, ये रो तो मेरा फर्स्ट ही है ना, और ये एनथ कॉलम, ठीक है, लिखना भूल गया मतलब। तो ये लेकिन मेरा रो कौन सा है, ये तो फर्स्ट रो ही है, ठीक है। तो इसीलिए देखिए यहाँ पे रो का नंबर सबका सेम है। अब अगर मैं सेकेंड रो की बात करूं तो यहां पे देखिए ए टू वन, क्यों टू वन, क्योंकि ये सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, अब देखिए फर्स्ट कॉलम तो ए टू वन, फिर आएगा ए टू टू, ऐसे ही क्या आएगा ए टू एन। ऐसे ही अगर मैं एम रो की बात करूं, एमथ रो का बात करूं तो A M one, A M two, A M N, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ है, जनरलाइज्ड रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स। यहां पे अगर मैं नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात करूं तो कितना होगा, एम क्रॉस एन हो जाएगा, ठीक है। और यहां पे देखिए हमारा जो रिप्रेजेंटेशन रहता है ना, अगर मैं जनरलाइज्ड कोई भी एक टर्म का बात करूं तो क्या कैसे लिखेंगे हम, अगर ये मैट्रिक्स को हम शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहे तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं A I J where I varies from क्या, I varies from one to M, ठीक है, एंड जे वेरीज फ्रॉम कहां से कहां तक, जे वेरी करता है वन से लेके एन तक, ठीक है। तो बेसिकली ये आई क्या रिप्रेजेंट करता है, आईथ रो, और ये जे क्या रिप्रेजेंट करता है, जेथ कॉलम।
ठीक है, एकदम सिंपल सा है ये चीज हमारा। तो ये जो पार्ट है बस हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा, नेक्स्ट जो लेक्चर सेशन रहेगा, उसमें क्या हम लोग टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स स्टार्ट कर लेंगे। ठीक है, ओके देन, थैंक यू।